वन विभाग ने Nagpur वर्धा महामार्ग के हलदगांव टोल नाका से सात लोगों को बाघ के अवशेष ले जाते हुए गिरफ्तार किया। सूत्रों के अनुसार Nagpur के आला अफसरों की टीम को खास लोगों ने गुप्त सूचना देकर आरोपियों की पहचान बताने के साथ ही उनके सामान ले जाने के तरीके के बारे में भी बताया।
बताया जा रहा है कि वन विभाग की टीम दोपहर ही मौके पर पहुंच गई और अपना जाल फैलाया। उन्होंने जैसे ही टवेरा गाड़ी आती दिखाई दी, वैसे ही मौका देखकर सभी अफसरों ने गाड़ी पर अचानक छाप मारा। गाड़ी में बैठे सातों आरोपियों को समझ ही नहीं आया कि उन्हें क्या करना चाहिए। वन विभाग की टीम ने सातों आरोपियों को गिरफ्तार कर उनके सामान को अपने अंडर में लेकर गाड़ी को कब्जे में ले लिया। आरोपियों की पहचान यवतमाल जिले के नेर तहसील के कामतदेव निवासी प्रकाश महादेव, बाबुल गांव तहसील के वरुण प्रकाश रामदास राउत, वर्धा निवासी संदीप महादेव रंगारी, यवतमाल जिले के इचोली निवासी अंकुश बाबाराव नाइकवाड़े, धामनगांव तहसील के सावला निवासी विनोद शामराव मुन, अंजनगांव निवासी विवेक सुरेश मिसाल, वरुण निवासी योगेश मानिक के रूप में हुई है। सभी आरोपियों ने वन विभाग के आला अफसरों ने कड़ी पूछताछ की, जिसमें उन्होंने अपना गुनाह कबूल कर लिया।